नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। सारा कर्ज खत्म हो जाएगा, किसी भी हनुमान मंदिर में चढ़ा दें यह एक चीज, फिर देखो चमत्कार। दोस्तों, जब जीवन में कर्ज की समस्या बढ़ जाती है तब हम सोचते हैं अब क्या करें। क्या आपको पता है कर्ज कुछ ऐसे दिन में आप ले लेते हैं कि उतार ही नहीं पाते, क्योंकि कर्ज लेने में ही समस्या या फिर सावधानियां दोनों की आवश्यकता है, नहीं तो समस्याएं आएगी। देखिए, सबसे पहली बात तो शनिवार के दिन अगर आपने अभी तक कर्ज नहीं लिया या फिर दोबारा से लेने वाले हैं तो हमेशा याद रखिए कि शनिवार के दिन भूल कर भी कर्ज मत लीजिएगा, क्योंकि शनिवार के दिन लिया हुआ कर्ज कभी समाप्त ही नहीं होता। और शनिवार के दिन कर्ज के पेपर पर, लोन के पेपर पर साइन मत कीजिए, नहीं तो फिर दिक्कतें आएगी। किसी भी महीने की आठ, छब्बीस और सत्रह अंक, यानी कि इन अंकों पर भूल कर भी आप कर्ज मत लीजिए, क्योंकि ये अंक शनि के हैं, तो इन तारीखों पर आप कर्ज मत लीजिएगा। अगर इन तारीखों पर लेते हैं तो लंबे समय तक आप परेशान रहेंगे। कर्ज जब भी आप लेते हैं पेपर पर ब्लैक कलर के पेन से भूल कर भी साइन मत करिए, वरना कर्ज चुका ही नहीं पाएंगे। प्रयास कीजिएगा कि सोमवार, बुधवार और शुक्रवार के दिन ही कर्ज लेने का प्रयास करें। इन दिनों लिया गया कर्ज आप बहुत जल्दी उतार देते हैं और जीवन की मुश्किलें दूर हो जाती है, निकल जाती है, यानी जल्दी समाप्त हो जाती है ये कर्ज की समस्याएं। जहां तक संभव हो साइन करते समय जब आप लोन के कर्ज के पेपर पर साइन करते हैं तब मन ही मन बोले कि हे प्रभु, ये तुम्हारी ही चीज़ है और तुम्हें ही अर्पण कर रहा हूँ, धन भी आपका है, आप भी उनके हैं, ऐसा उनको कहिए और धन को अपने आप को उन्हीं को समर्पित कर दें तो कर्ज से छुटकारा जल्दी मिल जाता है। लेकिन कई बार कर्ज में ऐसे फंस जाते हैं कि वहां से निकल ही नहीं पाते और मुकदमा वगैरह भी चलने लगता है। अगर ऐसा कुछ हो तो आप एक छोटा सा प्रयोग करना शुरू कर दीजिएगा। आज हम आपको पान के पत्ते का प्रयोग बताएंगे। जी हाँ, सारा कर्ज खत्म हो जाएगा, आप खुद देख लो पान के पत्ते का प्रयोग। फिर हम आपको और क्या-क्या प्रयोग, प्रयोग, प्रयोग कीजिएगा, देखिए ये भी हम आपको बताएंगे। देखिए, पान बहुत ही यानी कि, ए, बहुत ही आसान और सरल उपाय रहेगा और बहुत ही जादुई होता है, धन की मुश्किलों को दूर करता है। जो आप पान का पत्ता इस्तेमाल कीजिएगा वो बिल्कुल कटा फिटा ना हो, बिल्कुल साफ सुथरा होना चाहिए, सुंदर सा ग्रीन सा होना चाहिए। अच्छा, बड़ा छोटा मायने नहीं रखता, लेकिन कटा फिटा ना हो, वो खूबसूरत हो। अब पत्ते का डंठल निकाल दें और पूरा चिकना और साबुत पान का पत्ता आपको लेना है, हरे रंग का। अब अगर आप कर्ज में बहुत ज़्यादा फंसे हुए हैं और आपको लगता है कि लाभ ही नहीं हो पा रहा है, आप तमाम प्रयास के बाद भी कर्ज नहीं उतार पा रहे हैं, तब ऐसी दशा में पान के पत्ते का प्रयोग आपके जीवन की मुश्किलों को दूर करेगा। पान का पत्ता एक लेना है, जैसा हमने कहा वैसा बिल्कुल ही। अब उस पर दो लौंग आप रख लें और चाहें तो इलायची भी रख सकते हैं थोड़ी सी। दो लौंग और इलायची रख के हरी इलायची रखिएगा। अब इस पत्ते को मोड़कर पान का बीरा जैसे बनाया जाता है उसी तरह बना लें।
और इसके बाद आप मंगलवार की शाम, मंगलवार की शाम आप इसे, यानी कि पहले तो देखिए हाथ पैर धो लें शाम के समय, अगर नहाना चाहें तो नहा भी लें, कोई बात नहीं है। और अगर नहीं नहाते हैं तो हाथ पैर धोकर फ्रेश यानी स्वच्छ वस्त्र पहन लें। फिर मंगलवार की शाम हनुमान जी के मंदिर में जाएँ और यह पान का बीरा हनुमान जी के मंदिर में चढ़ा दें, हनुमान जी को चढ़ा दें, अर्पित कर दें। आप देखेंगे यह जो पान का बीरा है, आप तीन महीने लगातार हर मंगलवार ये प्रयोग करें। अगर आप खुद नहीं जा सकते तो आपके घर में कोई भी सदस्य जाकर ये यानी कि चढ़ा सकता है। अगर कर्ज चुकाने के रास्ते नहीं बन पा रहे तो तीन महीने अगर लगातार ये पान का बीरा चढ़ाते हैं तो सारा कर्ज खत्म हो जाएगा, सारा कर्ज खत्म हो जाएगा। बस हनुमान जी के मंदिर में ये एक चीज चढ़ा देना है, यानी पान का बीरा चढ़ा देना है। आप देखेंगे कि करोड़ों का कर्ज भी हो जाएगा माफ, कितना बड़ा भी कर्ज क्यों ना हो, चाहे करोड़ों का हो, लाखों का कर्ज भी हो जाएगा माफ। तो आसानी से ये कर्ज से आप बाहर आ जाएँगे, लाखों का कर्ज आपका हो जाएगा समाप्त। हनुमान जी के शरण में जो आ गया है उसको फिर सब कुछ उन्हीं को समर्पित कर देना चाहिए, क्योंकि हनुमान जी आपके जीवन की कठिनाई और समस्याओं से बाहर आपको निकाल ही लेंगे। कई बार क्या होता है कि लाख प्रयास करें ना तो कर्ज आपके चुका पाते हैं, जीवन की मुश्किलें बढ़ती है, जीवन में बहुत ज़्यादा परेशानी है, बिजनेस व्यापार कारोबार में फंस जाते हैं, जॉब करते हैं तरक्की नहीं होती है, आपको यानी कि सैलरी में वृद्धि और आपके प्रमोशन नहीं होते हैं, पैसे कहीं फंस गए हैं, व्यापारी हैं तो पैसे रुक गए हैं, या फिर पार्टनरशिप में बिजनेस व्यापार करते हैं तब भी आपके व्यापार में पैसे रुके हुए हैं, पार्टनर आपका खा गया पैसा। ऐसे में एक छोटा सा प्रयोग करें, जब आपको लगे कि चारों तरफ से आप घिर चुके हैं, परेशान हो चुके हैं, घूम फिर कर थक चुक-, थक चुके हैं, आपका अपना मकान तक नहीं है, आप चाहते हैं कि शादी विवाह हर तरह मुश्किलों से आप बाहर निकल आए, तब मंगलवार के दिन छोटा सा प्रयोग कीजिएगा पान के पत्ते का। बिल्कुल हरे रंग का लीजिएगा पान का पत्ता, डंठल हटा लीजिएगा, साफ सुथरा हो, बिल्कुल सा चिकना सा। इस पत्ते पर चिकने साइड को नीचे कर दें और खुरदरा साइड को ऊपर करके दो लौंग रख दें इसमें। अब दोनों हाथ से इस पत्ते को लेकर घर से किसी भी बहते हुए पानी में चले जाएं या फिर आप तालाब में चले जाएं। अगर आपको बहता हुआ पानी मिल जाए नदी वगैरह तो अच्छी बात है, आप वहां पर जाकर पान का पत्ता अपने हाथ में लीजिएगा और दो लौंग उस पर रख दीजिएगा और इसको दोनों हाथों से प्रवाहित कर दें पानी में। फिर हाथ जोड़कर प्रार्थना करें कि जो रुकावटें हैं, जो करोड़ों का कर्जा है, जो लाखों का कर्जा है, वो दूर हो जाए, ये रुकावटें दूर हो जाए और तरक्की जीवन में मिले। अब जीवन के समस्त कर्जों से मुक्ति मिलेगी। जो आपके जीवन में रुकावटें हैं, वो आपके जीवन के धन के कर्ज की मुश्किलें हैं, वो इस पान के पत्ते के साथ बह जाए। तो बहता हुआ पानी आपके तमाम परेशानियों को आपको साथ बहा ले जाएगा। और अगर नहीं है तो आप जाकर किसी मंदिर के पास भी रख सकते हैं। मान लीजिए बहुत सारे लोगों को बहता हुआ पानी नहीं मिलेगा, तालाब नहीं मिलेगा, तो ये प्रयोग मंदिर में भी जाकर रख सकते हैं, ठीक रहेगा। बस प्रार्थना करिएगा हनुमान जी से और आप बाहर ही रख दीजिएगा, आपके हर रुकावट दूर हो जाएगी, आपको ये सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी, जीवन की परेशानियां उसे बाहर निकल आएंगे। आपको लगेगा जैसे सिंपल से ये उपाय है और आपको एक सिंपल सा उपाय और हम बता रहे हैं, कोई भी आप उपाय कर लीजिएगा। अगर इनमें से कोई भी उपाय करते हैं तो लाखों तो क्या करोड़ों का कर्ज भी हो जाएगा माफ़, सारा कर्ज खत्म हो जाएगा। एक छोटा सा प्रयोग कीजिएगा। आप ये प्रयोग खुद करें या फिर आपके घर में कोई महिला है वो भी कर सकती हैं, लेकिन महिलाएँ हनुमान जी को छुएँगे नहीं, ध्यान रखिएगा। कर्ज से मुक्ति पाने के लिए मंगलवार की रात एक प्रयोग कीजिए, प्रयोग किया जाता है। जब आप ये प्रयोग करें तो आप कोशिश करके उस दिन नमक ना खाएँ। अगर नमक खाते हैं तो सेंधा नमक खाइएगा। मंगलवार के दिन आपको दिन भर सात्विक भोजन करना है। आपको ये प्रयोग रात में करना है। हनुमान जी के सामने बैठ जाएँ और एक दीपक जलाएँ और ग्यारह हनुमान चालीसा का पाठ करें। ग्यारह बार, ध्यान रखिएगा, हनुमान जी के सामने दीपक जलाकर ग्यारह बार हनुमान चालीसा का पाठ करें और यह प्रयोग नियमित रूप से आप ग्यारह मंगलवार करें तो सारा कर्ज खत्म हो जाएगा, कर्ज से छुटकारा मिल जाएगा, करोड़ों तो क्या लाखों का कर्ज भी हो जाएगा माफ, और जीवन में हनुमान जी की कृपा विशेष बरसती रहेगी। तो ये छोटे छोटे प्रयोग जो आपके जीवन से कर्ज को समाप्त कर देंगे, चाहे कितना बड़ा भी कर्ज क्यों ना हो, लाखों का हो कर्ज, करोड़ों का कर्ज हो, सारा कर्ज खत्म हो जाएगा। आप ये प्रयोग खुद करके देख लीजिए तो आपको लाभ भी होगा। अब इनमें से कोई भी एक प्रयोग करके आप कर्ज से छुटकारा पा सकते हैं, कर्ज की मुश्किलों से दूर हो सकते हैं, क्योंकि कर्ज की सब जब समस्या आती है तो जीवन में परेशानी, मानसिक टेंशन, तनाव, लड़ाई झगड़े, बहुत सारी चीज़ें उत्पन्न कर देती है। तो ये प्रयोग जरूर करिएगा। दोस्तों कमेंट में जरूर लिखिएगा जय बजरंगबली, और साथ ही वीडियो को लाइक करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय बजरंगबली।